कि केवल शरीर मरते हैं, आत्मा नहीं मरती, इसलिए तुम शरीर का महोत्याग दो, ये रिष्टे, ये नाते, सब इस जन्म के हैं, इस जन्म से पहले या इस जन्म के पस्चात, इन रिष्टों का कोई अस्तित्तु नहीं रहता। ये काका, मामा, भाई, पुत्र, पिताना, पिछले जन्म में कहां थे? तुम्हारे क्या लगते थे? और अगले जन्म में ये क्या होंगे? कहां होंगे? इसका उत्तर है तुम्हारे पास? नहीं केशव इसलिए कहता हूँ कि जब शरीर नाशवान है तो ये रिष्टे भी नाशवान है क्योंकि ये सब नाते शरीर के हैं और पिछले जन्म में जब तुम्हारे मृत्य हुई होगी उस समय तुम्हारे सब संबंधी रिष्टेदार रोय होंगी। तुम्हारी पत्नी ने तुम्हारे पुत्तों ने भहुत विलाप किया होगा। परन तो आज इस जन्म में तुम्हें याद भी नहीं कि किस किस ने तुम्हारे मित्ट पर विलाप किया था। आज तुम्हारे लिए उनका ये उनके रूने धोने का कोई मोल नहीं इसलिए समझा रहा हूं कि ना किसी के मलने का शोक करो ना किसी के साथ नाता तूटने का दुख मानो वैसे भी मेरी माया इतनी प्रबल है अरजुन कि जिने तू समझता है कि तेरी मित्र के बाद शोक करेंगे सारा जीवन रोते रहेंगे वो भी असत्य है मेरी माया के प्रभाव से थोड़े ही दिनों के बाद उन रोने वालों को तू फिर हस्ता खेलता देखेगा मित्र चार दिन रोता है भाई दस दिन रोता है पत्नी उससे अधिक रोती है माता सब से अधिक समय तक रोती है परन्तु सब के आशु धीरे धीरे सूख जाते हैं और उन आखों में फिर से नए नए सपनों की रोश्नी चमकने लगती है बस जिस तरह तुम अपने पिछले जन्ड को भूल गए हो उसी तरह तुम अपने इस जन्ड को भी भूल जाओगे इस जन्ड के रिष्टों का अर्थ तुमारे आने वाले जन्ड में कुछ भीरी रह जाएगा ये रिष्टे शरीर के जन्म के साथ पैदा होते हैं और शरीर की मित्य के साथ मर जाते हैं इसलिए इन रिष्टे नातों के चक्रव्यू से बाहर आजाओ आत्मा अमर है इस अमर सत्य को पहचानो रिष्टे तो बदलते रहते हैं हे अर्जुन इसलिए तुम्हें न रिष्टों से मौण करना चाहिए न रिष्टों के तूटने का शोक करना चाहिए यही सांख्य योग का ज्ञान है कि मनश्य को एक सन्यासी की भाती सोचना चाहिए कि ये सब रिष्टे नाते मुह को उत्पन्न करते हैं और मुह इन रिष्टों को इतनी जोर से पकड़ लेता है जैसे एक लोभी पुरुष नदी में डूपते हुए भी धन की गठरी को नहीं छोड़ता और आखिर में उसी गठरी के बोच से खुद भी डूप जाता है इसलिए अपने मन को सन्यासी बनाओ और इस मोहों के बंदरों को छोड़ो और इस बात पर ध्यान दो कि इस समय तुम्हारा करता विक्या है तुम्हारा धर्म क्या है और उसी के अनुसार कर्म करो कि मनुष्य जब कोई कर्म करता है तो उस कर्म का कोई कारण होता है कोई प्रेरक होता है जिसकी प्रेर्णा से मनुष्य कर्म करता है कोई भावना तो होती है जिस भावना की पूर्ति के लिए मनुष्य अच्छा बुरा कोई भी कर्म करता है अर्थात कर्म की जड़ में एक भावना होती है और भावना की जड़ में कोई ना कोई रिष्टा होता है क्योंकि किसी ना किसी रिष्टे की जड़ से ही तो भावना पैदा होती है इसले यदि मनुष सारे रिष्टे तोड़ देगा अपनी भावना को त्याग देगा तो फिर वो कर्म किस के लिए करेगा अपने धर्म के लिए धर्म के लिए हाँ अपने धर्म के लिए अर्था धर्म के लिए भावना के आवशक्ता नहीं होती नहीं धर्म के लिए भावना झाल झाल